Subscribe करिए डॉक्टर अनुराधा इनके Anuradha's Advanced Ayurveda चैनल को और बेल आइकॉन दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, मैं वैद्य Anuradha Sardey. Ayurveda में डिसीजेस होने का एक बड़ा रीज़न है विरुद्ध आहार। आज हम उसी के बारे में जानेंगे। Ayurveda अनुसार हमें स्ट्रांग बनना है तो हमें रोज़ षड्रस युक्त आहार लेना चाहिए। ये पदार्थ कौन से हैं ये मैंने वीडियो में बताया है, लेकिन फिर भी कुछ चीज़ें एक साथ लेने से हमें तकलीफ़ होती है, क्योंकि वो चीज़ें एक दूसरे से विरुद्ध होती है, जिसे Ayurveda में विरुद्ध आहार कहा है। एक दिन विरुद्ध आहार करने से शायद हमें तकलीफ़ नहीं होगी, लेकिन बार-बार विरुद्ध आहार करने से हमारे शरीर में जो त्रिदोष है, वात, पित्त और कफ, ये बिगड़ते हैं और बहुत डिसीजेस होते हैं। और विरुद्ध आहार से हमारा महत्वपूर्ण धातु रक्त धातु बिगड़ता है तो उससे हमें स्किन डिसीजेस होते हैं। इसलिए आज हम विरुद्ध आहार क्या है ये जानेंगे। दूध। दूध ये पूर्णान्न है और छोटे बच्चों से लेकर वृद्धावस्था तक हम दूध पीते हैं, लेकिन दूध ये मधुर रस और शीत वीर्य का है। उसके साथ कुछ चीज़ें सेवन करना विरुद्ध है, जैसे दूध के साथ कोई भी अम्ल रस वाली चीज़ें मतलब खट्टी चीज़ें और लवण रस मतलब नमक वाली चीज़ें नमकीन लेने से ये विरुद्ध आहार है और स्किन प्रॉब्लम्स का बहुत बड़ा कारण है। यह हम बाहर भी देख सकते हैं। दूध से, दूध में नमक डालने से या खट्टी चीज़ें मिलाने से दूध खराब होता है। दूध और आंवला। आंवला ये रसायन है और उससे च्यवनप्राश ये और अच्छा रसायन बनाते हैं। च्यवनप्राश हमें सुबह एक या दो टीस्पून एम्प्टी स्टमक मतलब खाली पेट लेना चाहिए। उसके साथ पानी पी सकते हैं। वो डाइजेस्ट होने के बाद मतलब दो या तीन घंटे के बाद हमें दूध, चाय, कॉफ़ी और बाकी नाश्ता लेना चाहिए। वो डाइजेस्ट हुआ कि नहीं यह आप मेरे वीडियो में देखकर जान सकते हैं। बहुत से लोग च्यवनप्राश के साथ दूध पीते हैं, लेकिन चरक संहिता में स्पष्ट रूप से आंवला और दूध ये विरुद्ध आहार है ये बताया है। वैसे ही आंवला का मुरब्बा, अचार हम दिन में खाने में लेते हैं, उस वक्त उसके साथ हमें दूध या बासुंदी ऐसे दूध की चीज़ें नहीं खानी चाहिए।
दूध और नमकीन। दूध के साथ, चाय के साथ, कॉफ़ी के साथ बिस्किट्स, ब्रेड, टोस्ट ऐसे मैदे की चीज़ें हमें नहीं लेनी चाहिए। दूध के साथ मिलाकर वो डाइजेशन के लिए हेवी बनते हैं और हमें तकलीफ़ देते हैं। और अगर सॉल्टी बिस्किट्स दूध के साथ लिए या कुछ नमकीन चीज़ें चाय के साथ ले ली तो वो विरुद्ध आहार है, जिससे रक्त दुष्टि बड़ी मात्रा में होती है और स्किन डिसीजेस का ये एक बहुत इम्पोर्टेंट रीज़न है।
विरुद्ध आहार के बारे में आज हमने कुछ जाना और कुछ विरुद्ध आहार जानेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.